हुआ कैसे हो? मस्त, हम भी मस्त हैं। आज आप लोग को त्रिकोणमिति का अगला टॉपिक नेक्स्ट दो चार पांच सवाल एक बेस पर होगा और उसके बाद कुछ सवाल वो आप पिछले जो कॉन्सेप्ट पढ़े हैं उस पर आधारित होगा, कुछ अलग टाइप के होंगे, उसको आप लोग देख लेंगे, ठीक है। क्योंकि उसके लिए एक दो क्वेश्चन के लिए उसको मैं नहीं कहेंगे वह एक टाइप है। आज एक टाइप पढ़ाने जा रहे हैं। आज जो टाइप है उस टाइप को पहले ध्यान देने की कोशिश करेंगे कौन सा टाइप है। यदि आपको ऐसा दिया रहता है, क्या चीज़ इस बात को समझेंगे, दिया रहता है टेन ए इंटू टेन साठ माइनस ए इंटू टेन साठ प्लस ए, ये ऐसा दिया रहता है तो इसका आप मान लिख देंगे टेन थ्री ए। क्या लिख देंगे? टेन थ्री ए। इस पॉइंट को आप नोट को नोट करते जाएंगे क्योंकि इस समय आप लोग के पास नोट की कमी हो गया होगा और मेरे पास भी कमी हो गया है, ठीक है। कुछ दिन ऐसा ही रहा तो पता नहीं क्या होगा, बात समझ लेना है, ठीक है। क्योंकि प्राइवेट वाले टीचर का हालात बहुत ख़राब होते जा रहा है, हर किसी का, जितने भी टीचर हैं, ठीक है। आइए ध्यान दीजिएगा। तो इस स्थिति में उसके बाद कॉट का हो, कॉट ए इंटू कॉट साठ माइनस ए इंटू कॉट साठ प्लस ए, ऐसा हो तो इसका भी मान होता है कॉट थ्री ए। ये भी आप रट लीजिएगा, note number two, note number two सब एक एक करोड़ का है, ठीक है। दो करोड़ हो गया अब तक। नोट नंबर थ्री जो है वो है आपका साइन ए साइन साठ माइनस ए साइन साठ प्लस ए, ऐसा हो तो इसका मान होता है वन बटे फोर साइन थ्री ए के बराबर, ठीक है। और उसके बाद नोट नंबर फोर जो है वो भी आपका एक करोड़ का है, कॉस ए कॉस साठ माइनस ए कॉस साठ प्लस ए बराबर वन बटे फोर कॉस थ्री। ये आप चार करोड़ रख लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट आप लोग को बताने जा रहे हैं, ठीक है। इस चीज़ को आप लोग ध्यान दे देंगे, इसको उतार लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, तब क्वेश्चन नंबर फर्स्ट करते हैं। देखा जाए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, इसको हटा रहे हैं। हाँ, कैसा क्वेश्चन होगा इस बात, बात पर विचार करते हैं, पहले हटा देते हैं इसको। हटाते हुए कैसा क्वेश्चन होगा, कैसा क्वेश्चन होगा इस बात को ध्यान देते हैं।
जैसे कि इस बात को ध्यान देते हुए चलना है, जैसे कि टेन यहां पर 18 है तो यहां पर टेन 60 में से 18 घटाने पर कितना आएगा, 60 में से 18 घटाने पर तो हमको लग रहा है 42 आएगा, 42। तो यहाँ पर टेन 42 होना चाहिए। और 60 में अब 18 जोड़ने पर कितना आएगा बाबू, 18 जोड़ने पर तो 78 होगा, तो टेन 78 होना चाहिए। इस रूप में होना चाहिए, नहीं रहेगा तो इस रूप में बनाने का कोशिश करेंगे तो भी ना हो तो फिर क्या कहना है, छोड़ देंगे। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन आप लोगों के बनाने के लिए आता है, ऐसा नहीं है, लेकिन कुछ क्वेश्चन जब लगता है कि आप लोग को लगातार एग्जाम में तंग कर रहा है तो छोड़ के निकल जाइए। ठीक है, बात समझ रहे हैं, सबको पकड़ना सही नहीं है। आइए ध्यान दीजिएगा। तो ये हम बोल रहे थे, मतलब एक देखिए 60, देखिए क्या हुआ, क्या हुआ यहाँ पर 42 कैसे आया होगा, तो 60 में से 18 घटा होगा, और 78 कैसे आया होगा, तो 60 में से 18 जुटा होगा। यही तो हम बात बोलने जा रहे हैं, यही तो हम बात बोलने जा रहे हैं कि क्या है बाबू कि एक इसका मान ए, तो ये 60 में से एक घट गया तो ये 60 में ए जुट गया। हम यही तो बात बोले हैं, इस चीज को आप ध्यान दे लेंगे। कंफर्म, कोई डाउट? चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट करते हैं। Question number first, question number first करते हैं। हाँ बाबू, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखा जाए, थोड़ा सा लाइट देख रहे थे एकदम ये हो गया था उसी को देखिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपका ये है, साइन 20, साइन 40, साइन 80 पर व्हाट. ऑप्शन आपका है आपके पास एक बटे दो, root three by two, one zero. बोलिए। हाँ, थोड़ा सा ये यहाँ पर डी में रूट थ्री बटे आठ कर लीजिए। बोलिए बोलिए। देखिए बाबू, इसका मतलब ए, इसका मतलब 60 में से ए घटा है और इसका मतलब 60 में ए जुटा है। कहिए कैसे सर, देख लीजिए एक्सप्लेनेशन। इसका वैल्यू 20, तो ये 20 में इतना में से 20 घटेगा और ये आ जाएगा, और 60 में 20 जुटेगा और ये वाला आ जाएगा। इसका मतलब ए एक बार घट गया है और ए एक बार जुट गया है। घटने से 40 आ गया, जुटने से ये आ गया, तो एक बटे फोर साइन थ्री ए, इसका मतलब एक बटे इतना साइन तीन अगुने बीस, यानी हम कह सकते एक बटे चार साइन साठ, और साइन साठ का वैल्यू कितना होता है वो एक बटे चार रूट थ्री बाई टू, जिसका मतलब रूट थ्री बटे में आठ। ऑप्शन नंबर याद रहेगा क्या? बोलिए, याद तो होनी चाहिए, याद कर लीजिए, गर्दा मचा देना है, ठीक है। हटा रहे हैं इसको। क्वेश्चन नंबर टू हटाएं, देखिए ध्यान दीजिए, ए का मतलब बीस, इसमें से साठ में से बीस घटेगा तो चालीस आ जाएगा, और साठ में बीस जुटेगा तो, साठ में बीस जुटेगा तो अस्सी आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका हो गया बाबू, वो अपना मूलभूत जगह पर आएंगे तो अपना एक सेटअप अच्छा लगेगा, जिससे कि बिल्कुल आप लोग ऑनलाइन पढ़ा सकें। एक, एक, एक दो बैच ऑनलाइन हमेशा के लिए, हमेशा के लिए चलते रहे उसके लिए, क्योंकि गांव में तो आप लोग हम अपना यहाँ के सेटअप यदि दिखा दें तो बड़ा ऐसा कैटेगरी के बना है कि इधर में कुछ रखा है, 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 बस इतना ही वह उस टाइप का है, ठीक है। तो क्योंकि गांव देहात में और थोड़ा सा नेटवर्क प्रॉब्लम भी रह रहा है, आप लोग को बिल्कुल, आप लोग बहुत लोग थोड़ा थोड़ा करके हम पे गुस्सा ज़रूर हुए होंगे कि सर हमेशा वीडियो समय पर अपलोड नहीं हो पाता है। एक बात बोले, यदि मेरे को कह दीजिएगा ना सर पाँच बजे आके रेगुलर पढ़ा दीजिए, आपके घर आके पढ़ा देंगे, तो कहिएगा वीडियो क्यों नहीं अपलोड हो पाता है? भैया वो नेटवर्क वाला चीज़ है, उसको बनाओ, फिर उसको एडिटिंग कराओ, फिर अपलोड करो, बहुत सारा उसमें प्रोसेस अलग अलग, समय पे हमेशा नहीं हो रहा है, कभी नेटवर्क गायब तो कभी कुछ, तो कभी कुछ, कभी कुछ। जबकि वही क्लास अपना चलता था, देखते थे कितना बिंदास चलता था। तो कुछ नहीं, ऑनलाइन जब आने लगेंगे ना, मेरे पास केवल नेटवर्क हो जाए तो रेगुलर आपको आठ बजे आएंगे तो आठ बजे, सात बजे आना होगा सात बजे, छः बजे आना होगा तो छः बजे, बारह बजे आना होगा तो बारह बजे, जब कहिएगा जब आ जाएंगे कि सर इतना बजे आप जग जाइए, उतना ही बजे जग जाएंगे, बस हमेशा मत जगाइएगा, ठीक है। बात इतना ही है बाबू, नहीं तो दिक्कत इतना ही है, लोगों को समझना पड़ेगा, इसलिए वैसा होता है कभी कभी, नहीं तो और कुछ विशेष नहीं, हमारे वजह से वैसा नहीं है कि बिल्कुल सर आपके वजह से बिल्कुल वैसा नहीं ना होते रहता है, बिल्कुल नहीं। ये बात दिमाग में बैठा लीजिएगा, ये क्लास में आप लोग देख चुके हैं, ऐसा कुछ नहीं है। नेटवर्क गांव देहात में उतना सही नहीं है, ये आप देखिए रहे कोरोना के, नहीं तो वही अपना शहर में होते वहाँ पर, तो वहाँ तो नेटवर्क ठीक ठाक है, वहाँ काम चल जाता है। आएंगे, टेंशन नहीं लेना है, बहुत जल्दी वेलकम बैक तुरंत होने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, कॉस दस, कॉस आपका पचास, कॉस साठ, कॉस सत्तर, कहिएगा सर थोड़ा सा इसमें वो बीमारी जैसा दिख रहा है कि आप तीन ही पद बताएं, इसमें चार दिख गया। अरे चार दिख गया तो कोई फालतू भी होगा, देख तो भाई ये ए हो गया, ये साठ में से ए घट के बना है, क्योंकि साठ में से दस घट जाएगा तो पचास बना होगा, और साठ में ए जुट के ये बना है, ये वाला, इसका मतलब ये वाला फालतू है। और उसका मान भी हम जानते हैं, उसका मान जानते हैं कितना कितना होता है पता है ना? हाँ बिल्कुल पता है आपको। यानी कह सकते हैं, हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जुटा ई, इसमें से साठ में से दस घटा है तो ये बना है, साठ में दस जुटा है तो ये बना है। इसका मतलब हम कह सकते हैं कॉस दस, कॉस पचास, कॉस सत्तर इंटू कॉस साठ। इतना को हम किस रूप में देख रहे हैं? इस रूप में देख रहे हैं, इस रूप में, इस रूप में मतलब हम देख रहे हैं ए साठ माइनस ए और साठ प्लस ए, इसका मतलब हम लिख सकते हैं वन बटे four cos three A into cos साठ का वैल्यू साइन तीस के बराबर एक बटे दो, इसका मतलब हो जाए एक बटे चार कॉस ए, ए का वैल्यू कितना हो, कॉस तीन गुने दस और गुने एक बटे दो। हाँ ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, ये मन है तो ऐसे कर लीजिए आप, एक बटे दो, यानी मेरे को मिल गया कॉस तीस का वैल्यू। आपको याद है क्या कॉस तीस का वैल्यू? कॉस तीस का वैल्यू होता है साइन साठ के बराबर एक बटे चार into root three by two and एक बटे दो, यानी मेरे को मिल गया चचा के सोलह रूट थ्री बटे में सोलह आंसर, रूट थ्री बटे में सोलह आंसर। हटाएं क्या, हटाएं इसको। क्वेश्चन नंबर थ्री आपको दिखाएं, फेंके क्वेश्चन नंबर थ्री हैं, आपके तक पहुंच जाएगा। लीजिए लीजिए फेंकते हैं, लीजिए आपके कॉपी तक पहुंचा देते हैं फेंक कर। क्वेश्चन नंबर थ्री लीजिए, क्वेश्चन नंबर थ्री बाबू है, हाँ टेन बीस टेन, हाँ नहीं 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 क्वेश्चन नंबर थ्री चलिए लिख लीजिए कोई बात नहीं। तीस टेन चालीस टेन अस्सी, इतना वाट। बोलिए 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 जल्दी, फास्ट क्विक आंसर अब तक आ जाना चाहिए। हम जानते हैं आप लोग काफ़ी तेज हैं, इसीलिए तो पूछते हैं, इतना जल्दी बोलते हैं कि आंसर आ जाना चाहिए।
हटाए, हाँ देखिए तो ध्यान दीजिए, इसमें भी चार पद हो गया। इसको ए कह लें, इसको साठ माइनस ए कह लें, और इसको साठ प्लस ए कह लें तो कोई दिक्कत है क्या? कहिएगा हाँ सर है। ए का मतलब बीस, साठ में से बीस घटेगा तो साठ में से बीस घटेगा तो चालीस, और साठ में बीस जुटेगा तो अस्सी। तो कहिएगा ये फालूदा कहाँ से आ गया, तो इसको अलग रख देंगे, यानी कह सकते हैं टेन बीस, टेन चालीस, टेन अस्सी इंटू टेन तीस। अब इसको अलग रख लेते हैं, इसको इतना का हम लिख सकते हैं टेन थ्री ए, ए का वैल्यू कितना है, ए का वैल्यू, ए का वैल्यू बीस इंटू टेन तीस, यानी हम कह सकते हैं टेन बीस गुने तीन गुने बीस कहिए, अब गुने टेन तीस। टेन साठ का वैल्यू बाबू, टेन साठ इंटू टेन तीस, टेन साठ का वैल्यू, तो टेन साठ का वैल्यू होता है, इस टोटल का वैल्यू एक को लिख सकते हैं, टेन साठ का वैल्यू रूट थ्री और इसका वैल्यू एक बटे रूट थ्री, कट के वैल्यू एक। ऐसे भी दो टेन टेन गुना में हो, दोनों का वैल्यू यदि मिलकर 90 डिग्री हो तो उसका वैल्यू एक होता है, ये बात है। बन गया क्या? बना, चलिए हटा रहे। अब क्वेश्चन नंबर करते हैं आपको कौन सा, चार नंबर, हटा रहे क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार देते हैं, समय देंगे एक मिनट का क्वेश्चन नंबर चार के लिए। साइन छः डिग्री, कोसेक अठारह डिग्री, साइन साइन चौवन डिग्री, साइन छाछठ डिग्री का मान बताना है आपको बाबू, इतना का मान बता दीजिए। बोलिए बोलिए जल्दी फास्ट, गिनती करें जल्दी फास्ट बताइए जितना जल्दी हो सके। आ गया क्या?
आया? ऑप्शन दे दे क्या हो, ऑप्शन, ऑप्शन आपके पास है एक बटे दो, एक बटे चार, एक बटे आठ, और नहीं आया तो सबका बाप ए नन। बोलिए। चलिए अब हम बताते हैं। आपके दिमाग में चल रहा होगा सर ये एक फालतू काम कर रहा है क्या, इसको ए मान ले तो ये साठ माइनस ए है क्या, ये साठ प्लस ए, तो कहिएगा बिल्कुल सर, तो ये फालतू है ना, इस फालतू को बाहर आउट। साइन छः साइन चौवन साइन छाछठ इंटू इसको हम लिख सकते हैं, छोड़ दीजिए कॉसेक अठारह, इसको छोड़ते हैं। ये कह रहा है कि हमारा सूत्र वो यूज कर लीजिए, कौन सा, एक बटे चार sine three A into cosec अठारह, इसको हम यूज कर सकते हैं एक बटे चार साइन ए का वैल्यू, ए का वैल्यू, ए का वैल्यू, ए का वैल्यू कितना है वो छः, तो छत्री के अठारह, अठारह इंटू कॉसेक अठारह। आपको पता होना चाहिए कि sine theta into cosec theta का वैल्यू एक होता है जब दोनों थीटा का वैल्यू बराबर हो तो। तो यहाँ पर दोनों का वैल्यू अठारह अठारह है तो ये दोनों का वैल्यू एक हो जाएगा, और एक हो जाएगा तो इसका वैल्यू यानी कह सकते हैं क्या, एक बटे चार गुने एक बराबर आंसर कितना हो, एक बटे में चार, ऑप्शन नंबर बी बॉय लगा दीजिए आंसर बी बॉय। बनाइए बनाइए फर्स्ट। कहिएगा सर इसका उपयोग आ गया, हाँ आ गया, जरूरी था उपयोग लाना। हटा दे, हटाएं इसको। एक क्वेश्चन आपके लिए देते हैं और उसको हम छोड़ भी देंगे क्योंकि हम चाहते हैं कि कुछ वैल्यू आपके आ जाए जिस दिन वो वैल्यू आपको याद होने चाहिए। वो कौन सा वैल्यू, साइन 18 डिग्री का वैल्यू, कॉस 18 डिग्री का वैल्यू, साइन 72 डिग्री का वैल्यू, कॉस 72 डिग्री का वैल्यू, साइन 15 डिग्री का वैल्यू, कॉस 15 डिग्री का वैल्यू, साइन 75 डिग्री का वैल्यू, कॉस 75 डिग्री का वैल्यू। लगभग 7-8 वैल्यू याद रहेगा तो क्वेश्चन कभी-कभी आसान हो जाएंगे। जैसा कि एक क्वेश्चन आपके लिए है, उस क्वेश्चन को आप ले लीजिए और इसको आराम से घर से बनाएंगे क्योंकि इस पर हम वर्क नहीं करने वाले हैं। कॉस 5, कॉस 55, कॉस पैंसठ, ठीक है, इतना बड़ा व्हाट. ऑप्शन आपके पास नहीं रहेगा, वो ऑप्शन आराम से खुद से बनाएंगे कि क्या आने चाहिए। कहिएगा सर ए साठ माइनस ए साठ प्लस ए, बिल्कुल सही समझे। तो कहिएगा सर और क्या, तो वन बटे फोर कॉस थ्री ए, कहिएगा और क्या, एक बटे चार कॉस थ्री इंटू ए का वैल्यू पाँच, एक बटे चार कॉस पंद्रह, और कॉस पंद्रह का वैल्यू क्या होता है वो हमको नहीं पता। आप आराम से बनाइए और फिर आप बताइए कि कॉस इतना का वैल्यू क्या होता है, root six plus root two बट्टे में समथिंग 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 क्या होता है वो आप बताएंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को आप आराम से निकालिए, नहीं याद करना होगा कॉस, नहीं तो हम आपको लिखवा देंगे कॉस इतना साइन पंद्रह इतना ही बराबर होता है कॉस पचहत्तर, इतना ही बराबर होता है ये कॉस नहीं साइन पचहत्तर, इतना बराबर होता है कॉस पचहत्तर, ये दोनों आपस में बराबर हो जाता है। उसके बाद अट्ठारह वाला, अट्ठारह पचहत्तर पंद्रह अट्ठारह पचहत्तर, ये सब खासकर ये सब आप याद कर लेंगे। चलिए तो इसको बना लेंगे ना, कंफर्म ना, हटाएं, हम नहीं जानते हैं, वो याद करना होगा। अच्छे अच्छे क्वेश्चन आएंगे ना, दम छूट जाएंगे, ये नहीं याद रहेगा तो कहिएगा हम निकाल लेंगे सर पैंतालीस माइनस तीस, अरे भैया हम जानते हैं निकाल सकते हैं, यदि ये सूत्र भी यूज कर लीजिएगा कॉस पैंतालीस माइनस कॉस तीस यानी तीस, यानी कॉस ए माइनस बी का फॉर्मूला, और कॉस ए माइनस बी का फॉर्मूला याद है, ठीक है, उस चीज पर भी बना सकते हैं cos A into cos B plus sine A into sine B, इस चीज पर भी आप इसको निकाल सकते हैं। लेकिन हर चीज का निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि आप तो हमको नहीं लग रहा है कि एक ही बार साइन अठारह के वैल्यू निकाल लेंगे। कुछ चीज़ निकाल सकते हैं, पचहत्तर आप निकाल सकते हैं, पंद्रह निकाल सकते हैं, लेकिन अठारह आप याद कर लेंगे, चौवन आप याद कर लेंगे, अठारह का अपोजिट चौवन था, इस चीज़ को आप याद कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स, चलिए बाबू क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, इस बात को समझते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका है कॉस बीस प्लस साइन बीस होल बट्टे में कॉस बीस माइनस साइन बीस, इतना का वैल्यू ऑप्शन क्या दे रखा है आपका, साइन पैंसठ, बी में है कॉस पैंसठ, सी में है टेन पैंसठ, डी में है कॉट पैंसठ।
पिछले चीज कुछ पढ़े हैं उस पर आधारित ये चीज है। कहिएगा सर क्या करें, तो इसको बता रहे हैं क्योंकि शुरुआत में जरूरी नहीं कि आपके दिमाग में ये आ ही जाएगा, लेकिन आ जाएगा, हम बता रहे हैं ना, हम बता रहे हैं। देखिए ध्यान दीजिएगा, कॉस से भाग लगा दीजिए, कॉस 20 से, तो ये हो जाएगा 1 प्लस ये हो जाएगा टेन बीस होल बट्टे में ये हो जाएगा एक माइनस टेन बीस। बोलिए हाँ दिक्कत है क्या, अभी तक दिक्कत है क्या? हम बोले सब में कॉस बीस से भाग लगा दीजिए तो कॉस बीस बटे कॉस बीस बराबर एक होता है, और साइन बीस बटे में कॉस बीस बराबर क्या होता है बाबू, तो टेन बीस होता है। ये कटाना नहीं है, टेन बीस होता है। ये बात हम बोल रहे हैं, इतना कर लेंगे। यदि इतना कर लेंगे तो अब क्या करना है, इतना का वैल्यू आप जानते हैं क्या होता है, टेन पैंतालीस प्लस टेन बीस लिख सकते हैं, कोई दिक्कत? इसके जगह पर टेन पैंतालीस, ध्यान दीजिएगा, और मन नहीं है क्या जरूरी है, लिखने की जरूरत नहीं है, सूत्र पर लाने की कोशिश कर रहे हैं। कौन सा सूत्र वो आपको तुरंत पता चल जाएगा, एक मिनट में पता चले। माइनस टेन पैंतालीस इंटू टेन बीस। कहिएगा सर क्या ये सब लफड़ा कर रहे हैं सर, बिल्कुल बिल्कुल कुछ तो लफड़ा करना पड़ेगा हो। क्या क्या देखिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर एक की जगह पर पैंतालीस रख दिए तो यहाँ पर कुछ जरूरत नहीं, यहाँ पर नहीं रखे और यहाँ पर रख दिए। कहिएगा क्या सर करने का कोशिश कर रहे हैं, हम ये करने की कोशिश कर रहे हैं, tan A plus tan B whole बट्टे में one minus tan A plus tan B. वो ऐसा कुछ ये दिख रहा है क्या, देखिए तो tan A plus tan B one minus tan A into tan B. ठीक है, यहाँ क्यों रख दिया, टेन पैंतालीस का वैल्यू एक होता है, एक रखने से क्या आपको दिक्कत है, कोई हर्ज है क्या, बोलिए? है तो हटा देंगे, बोलना है तो नहीं होता है। तो इस चीज को हम बोल रहे हैं कि इसका वैल्यू पैंतालीस, इसका एक की जगह पर ये रखे हैं, एक के जगह पर तो रख सकते, कहें कि यहाँ क्यों नहीं रखे हैं, क्योंकि यहाँ कर रहे हैं मांग नहीं कर रहा है तो नहीं रखे हैं। इसका मतलब टेन ए प्लस बी, ये किसका सूत्र है याद है क्या, याद है? तो ये सूत्र है टेन ए प्लस बी का, टेन ए प्लस बी का, कंफर्म। तो इस स्थिति में हम लिख सकते हैं, इस स्थिति में लिख सकते हैं टेन ए का वैल्यू बी का वैल्यू, यानी हमारा मान आ गया टेन पैंसठ, और ये मेरा आंसर गया। ऑप्शन नंबर किधर गया हो, गलती ऑप्शन लिख दिए हो, ये नहीं, ऑप्शन चेंज करो भाई, टेन पैंसठ कॉट पैंसठ, ऑप्शन सी नहीं, ऑप्शन थोड़ा गलती था, चेंज कर लेना, ठीक है। टेन पैंसठ कॉट पैंसठ, यानी तब तक आपका कहिएगा कि सर ऑप्शन अभी नहीं किया था तो कुछ भी आप बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं।
कहीं और कुछ आंसर हो सकता है कि नहीं? इसको कॉट में बदल सकते हैं, टेन नब्बे माइनस कितना, कितना घटता है, कितना घटता है, तो बीस, पच्चीस है, पच्चीस, यानी कॉट पच्चीस भी आंसर हो सकता है। कॉट पच्चीस ऑप्शन में नहीं था, कॉट पच्चीस गलती से टेन पैंतालीस कॉट पैंतालीस लिखा गया था, जिसको आप हटा देंगे, ठीक है, कंफर्म देख लेंगे क्या किए बाबू। टेन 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 में कन्वर्ट, इस सूत्र पर लाने के लिए पैंतालीस दे दिए, यहाँ पर कुछ जरूरत नहीं है, यहाँ पर वन, यहाँ पैंतालीस दे दिए, यहाँ पैंतालीस देने से कोई फर्क नहीं पड़ा, एक से गुना करने में इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो आ गया ए प्लस बी वन बटे में ए माइनस, यानी tan A plus tan B one minus tan A into tan B, उसी सूत्र पर यह है, इसका मतलब टेन ए प्लस बी यानी टेन पैंसठ, यानी ऑप्शन नंबर सी। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। आइए देखिए क्वेश्चन नंबर आपका है बाबू सात नंबर, देखेंगे सात, कॉस दस, कॉस बीस, कॉस साठ, कॉसेक सत्तर, कॉसेक अस्सी। वैल्यू आपका A one, one by two, one by four, none नहीं आए तो देखिए तो क्या रहा है, जल्दी फास्ट रिएक्शन किया जाए। दिख रहा है ना कॉसेक अस्सी अंतिम है, कॉसेक अस्सी। बोलिए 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 बोलिए। हम तो बोलेंगे कि हमारे जैसा मैक्सिमम आदमी को बनना पड़ेगा। आने वाले दिन में हम लोग प्राइवेट टीचर हैं, आने वाले दिन में ऐसे ही चलते रहा तो इतना अपने आप को ये मजबूत करना है कि जो काम मिले वो काम करो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इसीलिए क्लास में बोलते हैं, याद है ना कि Mentors Classes गोलगप्पे वाले, ठीक है, वैसा भी काम किया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं। इंसान को समय के साथ परिवर्तन होना जरूरी है। जरूरी नहीं है कि जो हम काम कर रहे हैं वही हमेशा करते रहेंगे। क्यों ऐसा बोल रहे हैं? इसलिए कि आज हम पढ़ा रहे हैं, ठीक है, कल को हो सकता है कि मेरे किसी चीज़ में प्रॉब्लम हो जाए, हम पढ़ा ना सके, खड़ा ना हो सके, रह ना सके, बोल ना सके, तो कुछ और काम करना पड़ेगा कि नहीं बताइए। तो इसलिए हम बोल रहे हैं आदमी को हर रूप में ढलना पड़ता है, ढलने की कोशिश कीजिए, आप गलती से भी कोई गलत कदम किसी को नहीं उठाना चाहिए, इस बात को हमेशा हम बात बोलेंगे, इस बात को समझते हुए चलेंगे। कोई भी टीचर हो, आप ये नहीं कि आप एक्टर बन चुके हैं तो हमेशा आप एक्टर ही रहेंगे। आपके भगवान लिख के नहीं दिए कि आप एक्टर हो, आप बदल सकते हो। कोई टीचर बन गया तो जरूरी नहीं कि हमेशा टीचर ही रहेगा, टीचर आप बदल सकते हो, नाम लिख के आ गया ना चलो टीचर हो। तो इसलिए आप स्टूडेंट हैं, कोई बात नहीं, पढ़िए, नहीं लगता है तो कोई और क्षेत्र ज्वाइन कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा काम कीजिए जिससे कि माता पिता का नाम गौरवान्वित हो, इतना ही काम करना है। और हमें नहीं लग रहा है कि हम लोग को खेती करने से कोई प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि हमारे पूर्वज जितने भी थे खेती ही करते थे। यदि खेती करने से प्रॉब्लम होता तो वो लोग खेती नहीं करते। रहा बात कि खेती में थोड़ा मेहनत होता है और हम लोग मेहनत से भागते हुए चलते हैं, इसलिए खेती करना छोड़ दिए। नहीं तो खेती को यदि अच्छे लेवल से किया जाए तो उसमें फ़ायदा भी है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इस चीज़ को आप लोग ध्यान में देना है, टेंशन नहीं लेना है किसी प्रकार का, ठीक है। टेंशन लेने से कुछ नहीं होता है, टेंशन लेने से बस एक ही चीज़ होता है, वो आप लोग जानते हैं बहुत अच्छा से, बस बाल पकता है, ठीक है। आइए, और बाल झड़ता है। इसका आंसर अब तक आ गया होगा, ठीक है। मस्त रहना है। आइए क्वेश्चन करते हैं। कहिए क्या क्वेश्चन किया जाए सर, बता रहे हैं क्या किया जाए। ये हम बोलने की कोशिश कर रहे हैं, जिस बात को आप समझ लीजिएगा कि क्या क्या चीज़ हो सकता है। जैसे यदि किसी को कन्वर्ट कर दिया जाए, उस रूप में आप सोच रहे होंगे सर बीस, सत्तर प्लस बीस, सत्तर माइनस बीस वाला क्वेश्चन है कि नहीं, नहीं नहीं नहीं, वैसा नहीं सोचना है। वैसा एक ही बार ये नहीं कि हमेशा वैसे ही चलते रहना है। जैसे कॉसेक दस, कॉस दस और कॉसेक यदि अस्सी को एक साथ ला दिया जाए तो कुछ बात बनेगा नहीं, इस बात को समझेंगे। यानी हम इसको चेंज कर सकते हैं, क्या चीज़ है, कॉस नब्बे माइनस अस्सी लिख सकते हैं, कॉसेक अस्सी, कॉसेक अस्सी यानी ये चेंज होगा तो क्या चीज़ में होगा, साइन में, साइन अस्सी और साइन अस्सी इंटू कॉसेक अस्सी, यानी हम कह सकते हैं कि sine theta into cosec theta, sine theta into cosec theta का वैल्यू कितना होता है, एक, तो इसका वैल्यू मिल गया एक। इसका मतलब इन दोनों के जोड़ने से एक वैल्यू मिल रहा है। तो इस स्थिति में इन दोनों के भी जोड़ने पर एक वैल्यू मिलेगा, और इसका वैल्यू तो मेरे को ऑलरेडी पता है, पता है। आइए फिर से देख लेते हैं, फिर से किसी प्रकार के कंफ्यूजन हो तो देखिए आप, टेंशन क्या लेना है, ठीक है। हम तो बोलेंगे कॉस बीस इंटू कॉसेक सत्तर, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको ही चेंज कर देते हैं, कॉस बीस इंटू कॉसेक नब्बे माइनस बीस लिख सकते हैं क्या बाबू। कॉसेक किसमें बदलता है, कॉसेक किसमें बदलता है, तो कॉसेक बदलता है सेक में, सेक बीस, और साइन इंटू सेक बराबर sine into a sorry cos into sec बराबर कॉस इंटू सेक बराबर एक, इसका मतलब इसका वैल्यू एक, यानी हम कह सकते हैं कि इतना का वैल्यू एक, इतना के भी वैल्यू एक, और ये तो ऑलरेडी उसका मान हम जानते हैं। इसको देख लीजिएगा, उतार लीजिएगा आराम से, इसको आपको याद होना चाहिए बाबू, ये वाला कॉन्सेप्ट याद होना चाहिए कि कॉस इंटू सेक बराबर थीटा बराबर वन होता है, क्योंकि उसको बट्टा में लिखा जा सकता है। कंफर्म हटा दे रहे हैं इसको, हटाते हुए अब लिख रहे हैं, लिख दे रहे हैं। क्या हम लिख सकते हैं, लिखेंगे कॉस दस इंटू कॉसेक अस्सी, कॉस बीस इंटू कॉसेक सत्तर इंटू कॉस साठ। इतना का वैल्यू अभी हम जानते हैं क्या आएगा एक, इतना का वैल्यू एक, और इतना का वैल्यू कॉस तीस के बराबर यानी एक बट्टे में दो, यानी अब एक बट्टे में दो, ऑप्शन नंबर बी हुआ है। बोलिए कोई दिक्कत है क्या? नहीं ना? हटाएं इसको, देखिए हटा रहे हैं। एक शब्द क्यों हम बोले हैं आपको पता है कि आप लोग यदि दिमाग में चल रहा होगा कि सर आप बोले हैं कि आदमी हर रूप में ढल सकता है, इसका अंदाजा आपको होगा। क्लास में हम आते हैं तो कितने शर्ट पहन के आते हैं आपको याद होगा, तीन चार पाँच लगभग। पढ़ाते हैं तो कितने शर्ट पहनते हैं, एक ये और एक लगभग टी शर्ट। ये शर्ट 2015 का है, 2015 का जो रिजेक्ट में रख दिए थे उसको पहन रहे हैं। और उसके बाद जो टी शर्ट, आज तक टी शर्ट 14 के बाद हम टी शर्ट पहने नहीं है, भैया का टी शर्ट है, एक हरा वाला टी शर्ट भैया का टी शर्ट है। इसका मतलब मैक्सिमम चीज हम उसको एडॉप्ट किए जो हमारे फैशन से बाहर था, जिसको हम हटा चुके थे, क्योंकि 2-3 महीना तो हम सासाराम गए नहीं, इस बात को आप समझें, 2 महीना का लगभग, 1-2 दिन पहले हम गए भी तो सब सारा शर्ट लेकर आए, लेकिन कैमरा उसको व्हाइट वाला एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, उसका लाइट चुकचक चुकचक करने लग रहा है। समझते हैं चुकचक मतलब ना, क्योंकि हम थोड़ा देहाती हैं, थोड़ा लाइट अप डाउन कर लेने लगा है। इसका मतलब वो जो जिस शर्ट को पीला वाला शर्ट इसको नहीं चाहिए, इसको व्हाइट वाला शर्ट नहीं चाहिए, इसको काला शर्ट चाहिए, काला शर्ट पहने थे। तो इस चीज़ को हम बोल रहे हैं कि आदमी को ऐसा ही होना चाहिए। इस बात को आप समझिए कि जैसा वक्त है वैसा काम करना है। यदि आप पूछेंगे भी तो सर सर एक के शर्ट के पहन के बनाते हैं, अरे भैया पढ़ने पर ध्यान दो, मेन फोकस पढ़ने पर। एक आदमी की आवश्यकता एक शर्ट एक पैंट, दो शर्ट दो पैंट से भी चल सकता है। इस बात को आप समझेंगे, इस चीज़ को आप समझेंगे। हम इस चीज़ से बोल रहे हैं कि आदमी को लगातार ऐसे रूपों में ढल जाना चाहिए कि उससे कोई आपको नहीं विश्वास होगा, आप नहीं विश्वास कर पाइएगा। जो इंसान 2014 से लेकर आज तक सुबह 7 बजे से लेकर लगभग लगभग 6 बजे तक जो जूता नहीं खल खोलने का प्रयास करता था, नहीं खोल पाते थे, खोलने का मौका नहीं मिल पाता था, बीच में जब जाते थे तो वही खुलता था, बीच में मतलब 11-12 बजे, वो आज इंसान 3 महीनों से बिल्कुल बिना चप्पल के घूमते हैं। मजा आता है। क्या चप्पल नहीं है? लेकिन क्यों? क्योंकि सोचते हैं चलो गांव देहात का माहौल, इसलिए गांव देहात के रूप में ढल जाना चाहिए। और हम बोल रहे हैं जैसा जाओ वहां पर ढलो तो आपके दिमाग कभी ये नहीं, नहीं तो जरूर ये खलता कि हम तो जूता पहन के चलते थे, हम तो ये करते थे, कभी गाड़ी से उतरते थे नहीं थे। मैक्सिमम, मैक्सिमम टाइम मेरा एक्सपेंड या तो क्लास में नहीं तो बाइक पर होता था, मतलब बाइक से आना जाना, पैदल चलना न के बराबर, और यहाँ पर मैक्सिमम समय केवल पैदल ही चलते हैं। इसका मतलब आदमी को हम बोल रहे हैं कि किसी भी प्रकार से आदमी को लगातार अपने रूपों में बदल जाना चाहिए। जरूरी नहीं है आप कि जैसा पहले थे वैसा ही काम करते रहना है। समय के साथ आप बदल लिए, कुछ दिक्कत नहीं होगा। नहीं तो ऐसा भीगा हुआ कभी हमको क्लास में आप नहीं देखे होंगे जैसा यहाँ भीग जाते हैं। ठीक है, तो इस चीज़ को हम बोल रहे हैं। आइए क्वेश्चन पर आते हैं। बिंदास हमारे जैसा बनिए, प्रॉब्लम कभी नहीं होगा। नहीं तो आके कभी बात करके देखिए, प्रॉब्लम को मिटा देंगे, ये बात गारंटी है। समय के साथ देखिए, बात समझ रहे हैं ना, क्योंकि वो चीज़ हम आपको आराम से डील करते हुए चल रहे हैं। आइए ध्यान दीजिएगा। चलिए बाबू लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, 8 number. Sine A plus sine B बराबर C, cos A and cos A plus cos B बराबर डी। तो कह रहा है कि बताइए साइन ए प्लस बी बराबर व्हाट। ऑप्शन आपके पास है सी डी, सी डी बट्टे में C square plus D square, और सी में है आपका टू सी डी बट्टे में C square plus D square, और डी में आपका है टू सी डी बट्टे में सी प्लस डी।
बताइए क्या होगा, जल्दी फास्ट। कहिएगा सर नियम से बना दें, भैया नियम से बड़ा समय लग जाएगा हो, नियम से आप मत बनाइए। कहिएगा क्या आप करें, बिना मेथड से जाइए, जल्दी आप बन जाएगा। आइए ध्यान देते हैं कैसे, आइए ध्यान दीजिएगा। ए का वैल्यू और बी का वैल्यू आप कुछ भी रख दीजिए। कहिएगा सर तीस साठ रख ले क्या, तीस साठ कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वैसा मान रखिए जिससे जल्दी बन जाए। जैसे कहिएगा ए बी का वैल्यू दोनों का वैल्यू जीरो रख लें, देखिए देखते हैं जीरो पर, जीरो का वैल्यू जीरो, जीरो का वैल्यू जीरो, यानी सी का वैल्यू कितना बाबू आ गया, जीरो, जीरो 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 हो गया। ये एक प्लस एक बराबर डी, यानी डी का वैल्यू क्या आ गया, दो आ गया। सी का वैल्यू जीरो, डी का वैल्यू, कहिए ये कहाँ काम आएगा, इसमें, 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 आइए इसमें साइन ए का वैल्यू जीरो जीरो, साइन जीरो का वैल्यू जीरो, यानी मेरे को आंसर जो मिलना चाहिए ऑप्शन में से वो जीरो होना चाहिए। अब यहाँ पर हम जाएंगे ए में, सी इंटू डी, कहिएगा जीरो गुने डी बराबर जीरो गुने दो बराबर जीरो। सर आ गया आंसर, आ गया, आ गया, आ गया। जल्दी में आप चिल्लाने लगेंगे अरे ठीक है भाई, लेकिन नीचे तो चेक कर लो भाई। बी में देखें तो जीरो गुने दो बट्टे में जीरो का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर, यानी कह देंगे जीरो और बट्टे में चार बराबर जीरो, ये भी आ गया। अब क्या थोड़ा सा चिल्लाहट तो बंद हो जाएगा, और ये भी क्या हो सकता है कि ये भी आ जाए, ये आ जाएगा, ये आ जाएगा, मतलब चारों ऑप्शन लड़ गया। तो कहिएगा सर क्या करें तब, तो क्या करें क्या, ये वाला हटाइए जो लड़ गया, जिसके लाने से सब लोग लड़ जा रहे हैं उसको हटा दीजिए मार्केट से, इसको आउट। तो कहिएगा अब कौन सा वैल्यू रखें, तो कहिएगा सर अभी क्या रखे थे आप, तो हम बोलेंगे जीरो। तो कहिएगा अब नाइन्टी रख देते हैं। जीरो और नाइन्टी में कोई अंतर है क्या? जीरो रखे थे इधर वाला जीरो हुआ था और इधर वाला दो हुआ था, जबकि आप नाइन्टी रखेंगे ना, नाइन्टी आप रखेंगे नाइन्टी, तो इधर वाला सी का वैल्यू दो हो जाएगा और इधर वाला वैल्यू जीरो हो जाएगा। तो कहिएगा कोई फर्क पड़ा क्या? हमको तो नहीं फर्क नजर आ रहा है। तो कहिएगा सब तब क्या रखे सर, तो एक और अच्छा वाला वैल्यू होता है वो कौन होता है, पैंतालीस। तो पैंतालीस आप रख दीजिए, पैंतालीस। देखिए भाई अच्छा अच्छा क्वेश्चन बनाने के लिए दिमाग तो लगाने होंगे, और दिमाग आप लोग को ऐसे ही पड़ा हुआ चल रहा है ऐसे ही फालतू। तो पैंतालीस ए बराबर बी बराबर पैंतालीस रख देते हैं। कहिएगा सर तीस साठ क्यों नहीं रख रहे भैया, लफड़ा हो जाएगा फालतू में, इतना ही उल्टा पुल्टा रखने से मान रूट में पहुंच जाएगा। तो इसका वैल्यू होता है एक बट्टे में रूट दो, इसका वैल्यू, इसका वैल्यू एक बट्टे रूट दो बराबर कौन आ गया, सी। रूट दो एल सी एम एक प्लस एक बराबर सी, यानी सी बराबर दो बट्टे में रूट दो। इसको हम लिख सकते हैं दो बार रूट दो, बट्टे में रूट दो बराबर सी, ये से ये कैंसिल, सी का वैल्यू आ गया रूट दो। और जब सी का वैल्यू रूट दो तो डी का भी वैल्यू रूट दो ही होगा। क्यों? क्योंकि कॉस 45 और साइन 45 के वैल्यू सेम होते हैं, इसलिए। इसका मतलब इसको हम हटाने के मूड में हैं, इसको हटाने के मूड में है बाबू, हटा दे क्या, हटा दे, हटा दे, स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे, हटा रहे हैं, देखिए ध्यान दीजिएगा। अब मेरे को क्या मिला, मिला सी का भी वैल्यू मिला रूट दो, इसका भी वैल्यू रूट दो, तो मेरा आंसर अब ए बी, ए बी बराबर कितना रखें, ये बात ध्यान दीजिएगा, 45 रखें, तो साइन ए प्लस बी का वैल्यू क्या होगा, तो होगा साइन 45 प्लस 45, साइन 90, और साइन 90 का वैल्यू कितना होता है बाबू, एक। जिस ऑप्शन का मान एक आ जाएगा वो मेरा आंसर होगा। तो अब देखते हैं A number C D, root two into root two बराबर आ गया बाबू दो होगा, तो कहिएगा नहीं। बी में क्या हो जाएगा, root two into root two, अब बट्टे में रूट टू का स्क्वायर लिख दें, दो प्लस दो यानी आ गया दो बट्टे में चार बराबर एक बट्टे में दो, ये होगा, तो बोलेगा नहीं सर। तो अब जाते हैं कौन, अब सी इसको हटाते हैं थोड़ा सा सी की ओर, आ सी नहीं हुआ तो बिना देख ले डी को आंसर लगा देंगे। Two C D, C D का वैल्यू डी का वैल्यू होल बट्टे में रूट, रूट टू का स्क्वायर प्लस रूट टू का स्क्वायर, यानी टू अगुने टू बट्टे में टू प्लस टू यानी चार बट्टे चार बराबर एक। आ गया, आ गया, आ गया, लगाओ भाई आंसर, क्या आंसर आ गया, सी, यानी ऑप्शन नंबर सी। यहां पर 45 45 रखे तो मेरा आंसर आ रहा है एक, और सी का वैल्यू 45 रखने पर इसका वैल्यू, इसका वैल्यू रखने पर सी का वैल्यू इतना आया और डी का वैल्यू सेम आ गया इतना ही, और इन दोनों के वैल्यू ऑप्शन रखने पर उस ऑप्शन कौन सा ऑप्शन है जिसका वैल्यू एक आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर है सी, इसलिए मेरा आंसर गया सी। आज के लिए इतना ही, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। देख रहे हैं ना गर्मी कितना लग रहा है ना, ठीक है, कोई दिक्कत हमारे तरह बन जाइएगा ना, कंफर्म बोल रहे हैं, दुख कम हो जाएंगे। इस बात को आप क्लियर समझ लीजिए, नहीं भी मानिए कोई बात नहीं, आप अपने जैसा बनो, कोई दिक्कत नहीं, हम नहीं बोल रहे हैं, लेकिन उस रूप में हमेशा ढलो जिस रूप की जरूरत है। जरूरत नहीं है कि हमेशा जैसा होता था वैसा ही चलेगा तो ठीक, नहीं तो बहुत दुख होता है जब रोज जिसको मिलता हो घी मलाई सब चीज़ और दो चार दिन उसको सूखा रोटी मिलने लगे तो बहुत दुख होता है। तो इसलिए उस दुख को कम करने का सही ये है कि जब जो मिले वही खा के मस्त रहो, वैसा ही रहो, उसी माहौल में रहो, कोई टेंशन नहीं होगा। ये बात दिमाग में बैठा लेना है। चलिए आज के लिए इतना ही, जय हिंद बाबू।